महादेव महादेव, आज का हमारा टॉपिक है complement system part two. So complement system part one में हमने देख लिया था कि कॉम्प्लीमेंट क्या है, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम कब एक्टिवेट होता है, उसके तीन पाथवे थे, classical pathway, alternative pathway and lectin pathway. ठीक है, तो हमने क्लासिकल पाथवे डिटेल में देख लिया था और आज हम बात करेंगे alternative pathway and lectin pathway के बारे में। ठीक है, सो फिर से मैं बता देती हूँ, कॉम्प्लीमेंट मतलब और कुछ नहीं, प्रोटीन कंपोनेंट है। क्या है? प्रोटीन कंपोनेंट। ठीक है, तो ये जो कॉम्प्लीमेंट है वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं? सीरम के अंदर। नॉर्मली सीरम के अंदर ये कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं। उसका मेन फंक्शन क्या है पता है? फॉर एग्जांपल कोई एंटीजन हमारी बॉडी में एंटर हुआ, ठीक है, तो उसको डिस्ट्रॉय करना है। किस तरह से करेगा ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम? यहाँ देखो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम लिखा हुआ है, मतलब कि यहाँ कोई एक कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन नहीं बल्कि बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन मिलके कुछ फॉर्म करेगा। यहाँ फॉर्म होगा मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा। ठीक है, वो क्या करेगा, फॉर एग्जांपल कोई एंटीजन आया, ठीक है, और ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होगा और इस एंटीजन की सरफेस पर होल क्रिएट कर देगा, पोर क्रिएट कर देगा और इस एंटीजन को किल कर देगा। ये काम है कॉम्प्लीमेंट सिस्टम का। तो उसके तीन पाथवे थे, classical, alternative and lectin pathway. ठीक है, तो क्लासिकल पाथवे मतलब कि वो किस वे से कोई एंटीजन को किल करता है। ठीक है, तो यहाँ हमने क्लासिकल देख लिया था, अब हम बात करेंगे अल्टरनेटिव पाथवे के बारे में। तो अल्टरनेटिव पाथवे वो भी एक कैस्केड रिएक्शन है। कैस्केड रिएक्शन हम किसे कहेंगे? फॉर एग्जांपल ये पूरा क्लास है, ठीक है, तो वहाँ कोई ए बच्चा है, ठीक है, इस बच्चे का नाम है ए, तो ये शरारत कर रहा है, ठीक है, तो ये दूसरे को डिस्टर्ब करेगा, ठीक है, तो इसके साथ साथ ये बी दोनों शरारत करने लगेंगे, फिर ये तीसरे को डिस्टर्ब करेगा, ये दोनों मिलके तीसरे को डिस्टर्ब कर रहा है, फिर ये तीनों मिलके कोई चौथे को डिस्टर्ब कर रहा है, मतलब कि पूरा क्लास डिस्टर्ब हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ रिएक्शन स्टार्ट हुई किसी एक से, ठीक है, तो उसी तरह से कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन है, ठीक है, वो जब हम क्लासिकल पाथवे देख रहे थे तो हमें पता था सी वन से लेके सी नाइन तक कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन थे, उसका नाम हमने दे रखा था C one, C two, C three, C four, ठीक है, सी नाइन तक। यहाँ अल्टरनेटिव पाथवे में तीन फैक्टर इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से फैक्टर इंपॉर्टेंट है? फर्स्ट है प्रोपोडिन, फर्स्ट है properdin, factor B and factor D. यहाँ याद रखो ये तीन फैक्टर इंपॉर्टेंट है अल्टरनेटिव पाथवे में। ठीक है, यहाँ C one, C two and C four का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। अल्टरनेटिव पाथवे में C one, C two and C four का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, उसकी जगह यहाँ आ जाएगा factor B फैक्टर डी एंड प्रोपोर्टिन, ठीक है। तो अब देखो यहाँ लिखा हुआ है alternative pathway is independent of antibody, मतलब कि वो एंटीबॉडी पर डिपेंडेंट नहीं है। क्लासिकल पाथवे में क्या हो रहा था, कोई एंटीजन आ रहा था, ठीक है, उसके साथ जब एंटीबॉडी बाइंड होगी तभी जाके क्लासिकल पाथवे एक्टिवेट होगा और वहाँ एफसी पोर्शन के साथ कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन आके बाइंड कर जाएगा और इस एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर रहा था, ठीक है। लेकिन अल्टरनेटिव पाथवे में एंटीबॉडी की रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब कि खुद एंटीजन, खुद एंटीजन एक्टिवेट कर सकता है अल्टरनेटिव पाथवे, ठीक है, इसीलिए उसको हम कहते हैं इन्नेट इम्यूनिटी का पार्ट ही कहते हैं, ठीक है। क्यों? एक्वायर्ड इम्यूनिटी मतलब एंटीबॉडी फॉर्मेशन हो रहा है तो वो हम एक्वायर्ड इम्यूनिटी में कहेंगे, ठीक है। The activation of C three without prior participants of C one C four is known as the alternative pathway. यहाँ C one and C four नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी सी थ्री एक्टिवेट हो जाएगा। किस तरह से एक्टिवेट हो जाएगा, देखो फॉर एग्जाम्पल यहाँ लिखा हुआ है, देखो एक मिनट, देखो यहाँ, देखो यहाँ लिखा हुआ है कि कोई जाइमोजन हो, कोई पॉलीसेकेराइड हो, या ईस्ट सेल वॉल हो, या तो कोई बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन हो, या तो फिर आई जी एन डी हो, या तो फिर कोई कोबरा वेनम हो, ठीक है। ये सारे फैक्टर है वो एक्टिवेट करते हैं अल्टरनेटिव पाथवे को। तो जब भी ये सारे फैक्टर अगर बॉडी में है, ठीक है, तो अल्टरनेटिव पाथवे एक्टिवेट होगा। तो अल्टरनेटिव पाथवे एक्टिवेट कहाँ से होगा, सी थ्री कंपोनेंट होगा, कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन सी थ्री है, ठीक है, वो एक्टिवेट हो जाएगा और C three A and C three B के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमें पता है सी थ्री ए है वो तो स्मॉलर फ्रेगमेंट है, तो वो डिफ्यूज हो जाएगा। तो ये क्या है, C three B larger fragment है, ये पार्ट लेगा हमारी कैस्केड रिएक्शन में, मतलब कि COMPLEMENT SYSTEM में मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने के लिए सी थ्री बी पार्ट लेगा, ठीक है। तो यहाँ देखो एक बार पाथवे आप देख लो, ये है पाथवे, ये है अल्टरनेटिव पाथवे। तो यहाँ देखो सी थ्री आएगा, जब भी कोई एंडोटॉक्सिन, बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन हो, ठीक है, तो वो एक्टिवेट हो जाएगा सी थ्री कंपोनेंट और C three A and C three B में कन्वर्ट हो जाएगा। सी थ्री ए तो डिफ्यूज हो जाएगा, लेकिन सी थ्री बी वो बाइंड हो जाएगा एंटीजन की सरफेस पर, ठीक है। ये सी थ्री बी, ये सी थ्री बी अब बाइंड करेगा फैक्टर बी, बी से, ठीक है। मैंने क्या कहा कि यहाँ अल्टरनेटिव पाथवे में factor B, factor D and properdin का रोल आएगा। तो यहाँ क्या होगा, सी थ्री बी एक्टिवेट हो, सी थ्री एक्टिवेट हो गया, सी थ्री बी अटैच हो गया कहाँ, एंटीजन के साथ, ठीक है। अब वो बाइंड करेगा फैक्टर बी के साथ, तो ये देखो बाइंड हो गया फैक्टर बी के साथ। अब इस बी को एक्टिवेट होना पड़ेगा, तो उसको रिक्वायरमेंट होगी फैक्टर डी की। फैक्टर डी इस बी को एक्टिवेट करेगा तो दो फ्रेगमेंट मिलेंगे, capital B small A, capital B small B. तो हमें पता है कि स्मॉल ए है वो तो स्मॉलर फ्रेगमेंट है, तो वो डिफ्यूज हो जाएगा, और जो स्मॉल बी है, ठीक है, वो कहाँ पार्ट लेगा, हमारे मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ आप देखो पहले सी थ्री बी आया था, ठीक है, उसके साथ अब डी डी आएगा, डी एक्टिवेट करेगा तो बी ये डिफ्यूज हो जाएगा और यहाँ देखो आप C three B B B बन गया, ये है हमारा सी थ्री कन्वर्टेज, ठीक है। और सी थ्री कन्वर्टेज के बाद जो सारी प्रोसेस है वो सिमिलर है, ठीक है, क्लासिकल पाथवे लेक्टिन पाथवे से सिमिलर है। यहाँ सिर्फ फर्क इतना है कि जब क्लासिकल पाथवे था तो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा था, उसके साथ सी वन बाइंड होगा, सी वन के बाद सी फोर एक्टिवेट होगा, सी फोर के बाद सी थ्री एक्टिवेट होगा। यहाँ अल्टरनेटिव पाथवे में डायरेक्ट पहले सी थ्री एक्टिवेट होगा, सी थ्री एक्टिवेट होने के बाद वो फैक्टर बी के साथ बाइंड कर जाएगा और ये फैक्टर बी एक्टिवेट होगा फैक्टर डी की प्रेजेंस में। और यहाँ देखो कैपिटल बी स्मॉल बी बन गया, तो ये बन गया हमारा सी थ्री कन्वर्टेज। तो सी थ्री कन्वर्टेज का काम क्या है? सी थ्री कन्वर्टेज का काम सी थ्री है उसको एक्टिवेट करना है, तो C three A and C three B form हो जाएगा। तो थ्री बी जो सी थ्री बी है वो यहाँ अटैच हो जाएगा, क्यों? मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स में लार्जर फ्रेगमेंट आएगा। देखो यहाँ C three B B B three B, ठीक है, इसे हम कहेंगे सी फाइव कन्वर्टेज। और फिर वो सी फाइव बी आ जाएगा, फिर सी फाइव बी है वो किसको बाइंड करेगा, C six and C seven को, and then eight and nine, और मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो जाएगा। और जो भी सेल है, ठीक है, कोई भी बैक्टीरियल सेल है या तो फिर आप कह सकते हैं कोई एंटीजन हो, उसको लाइस कर देगा। ये था हमारा अल्टरनेटिव पाथवे। अगर इस पाथवे को आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप क्लासिकल पाथवे देख लो, ठीक है, इसीलिए क्योंकि यहाँ अल्टरनेटिव पाथवे लेक्टिन पाथवे में यही ये सेम ही है ये सारा, ठीक है। तो यहाँ टाइम पास हो जाएगा अगर मैं वही बात रिपीट करूँगी, ठीक है। तो ये था हमारा अल्टरनेटिव पाथवे, एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। तो हमने ये देख लिया था। In alternative pathway three complement component C one, C four and C two are not involve. यहाँ C one, C four and C two involve नहीं हो रहे हैं, लेकिन यहाँ factor B, factor D and properdin का यूज हो रहा है, प्रोपोर्डिन आ रहा है। देखो हमने पाथवे देखा तो उसमें प्रोपोर्डिन नहीं देखा था, ठीक है, क्यों? प्रोपोर्डिन है और कुछ नहीं काम करेगा, वो सिर्फ स्टेबिलाईज करेगा। जो भी capital B small B form हो रहा है, ठीक है, उसके साथ प्रोपोर्डिन आके बाइंड कर जाएगा तो उसकी स्टेबिलिटी है वो, उसका टाइम है, हाफ लाइफ है उसकी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। यही काम है प्रोपोर्डिन का, वो हम आगे देखेंगे। तो एक्टिवेटर्स इन दिस सिस्टम वो जाइमोसन, ये भी हमने देख लिया था कि बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन है, ठीक है, आईजीए है, आईजीडी है, कोबरा वेनम है, वो सारे फैक्टर एक्टिवेट करते हैं अल्टरनेटिव पाथवे को। तो फर्स्ट है इनिशिएशन स्टेप, कि मतलब कि अल्टरनेटिव पाथवे कहाँ से स्टार्ट होगा।
The alternative complement cascade is initiated by various cell surface constituent that are foreign to the host. मतलब कि जो भी होस्ट है, फॉर एग्जांपल ह्यूमन होस्ट है, ठीक है, यहाँ पर कोई बैक्टीरिया है, ठीक है, तो वो हो गया फॉरेन। तो यहाँ कोई बैक्टीरियल, कोई फॉरेन की सरफेस पर जो कंस्टिट्यूएंट प्रेजेंट है, ठीक है, उसके बेसिस पर क्या हो जाएगा, हमारा अल्टरनेटिव पाथवे एक्टिवेट हो जाएगा। The first complement component to be involved in the alternative pathway is free C3 in the serum. C3 का हाइड्रोलाइज हो जाएगा और C3A and C3B के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, C3A diffuse हो जाएगा, C3B fragment है वो अटैच हो जाएगा फॉरेन सेल सरफेस के साथ, ठीक है। फिर होगा हमारा formation of C3 convertase. अब क्या होगा, जो भी सी थ्री बी है, ठीक है, उसके साथ बाइंड हो जाएगा फैक्टर बी, ठीक है, और ये फैक्टर बी एक्टिवेट होगा फैक्टर डी की प्रेजेंस में, और ये फैक्टर बी को क्लीव करेगा B A and B B के अंदर, ठीक है। तो यहाँ देखो C three B B B has a very short half life of five minute, मतलब कि उसकी हाफ लाइफ है वो शॉर्ट है। तो उसके साथ आ जाएगा, कौन आ जाएगा, प्रोपर्डिन आ जाएगा, ठीक है, वो स्टेबिलाईज करेगा और उसकी हाफ लाइफ इंक्रीज करेगा थर्टी मिनट, ठीक है। The remaining two stages, formation of C5 convertase and formation of membrane attack complex, are identical to classical pathway, ठीक है। मतलब कि क्लासिकल पाथवे जिस तरह से फॉलो करता है, सी फाइव कन्वर्टेज बना रहा है, मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स, वही सेम ही आ जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने इस पर नहीं लिखा है, वो आप क्लासिकल पाथवे में देख लीजिएगा, ठीक है। सिर्फ यही डिफरेंस है alternative pathway, lectin pathway and classical pathway में, जहाँ तक सी थ्री कन्वर्टेज फॉर्म नहीं हो जाता, ठीक है, वहाँ ही डिफरेंस है। बाकी C five convertase and membrane attack complex जो मैकेनिज्म है वो सेम ही है। सो, यहाँ है lectin pathway. The lectin pathway is the name suggest is triggered by lectin. यहाँ देखो नाम ही ट्रिगर करता है कि यहाँ जो भी पाथवे है, ठीक है, वो किससे ट्रिगर्ड होगा, लेक्टिन से। Lectin are protein that recognise and bind to specific carbohydrate target. मतलब कि ये लेक्टिन प्रोटीन है वो रिकॉग्नाइज करेगा, किसको रिकॉग्नाइज करेगा, फॉर एग्जांपल कोई ये बैक्टीरियल सरफेस है, ठीक है, उसकी सरफेस पर कोई कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है, उसको वो डिटेक्ट करेगा अगर वो फॉरेन सब्सटेंस हो तो, ठीक है। Lectin are protein that recognize and bind to specific carbohydrate target. The mannose binding lectin is one such protein that takes part in the lectin pathway of complement activation. मतलब कि ये जो लेक्टिन पाथवे है, ठीक है, उसके अंदर जो भी ये मेनोज बाइंडिंग लेक्टिन है वो पार्ट लेगा। यहाँ सिर्फ और सिर्फ यही डिफरेंस है क्लासिकल पाथवे के अंदर। यहाँ वो सी फोर आएगा, सी टू आएगा, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सी वन पार्ट नहीं ले रहा है, ठीक है। Classical pathway and lectin pathway में सिर्फ यही डिफरेंस है।
So MBL is a large serum protein that binds to non-reduced mannose, fructose, glucosamine on bacteria and other cell surface with mannose containing polysaccharide. मतलब कि अगर कोई फॉरेन पार्टिकल आया है और उसकी सरफेस पर कोई मेनोज है, कोई फ्रुक्टोज है, ग्लूकोजामाइन है, ठीक है, उस सरफेस पर ये जो MBL है वो आके बाइंड हो जाएगा, ठीक है, और ये पाथवे lectin pathway initiate होगा। सो इनिशिएशन किस तरह से होगा? Antigen that activate lectin pathway are the mannose carbohydrate residue of glycoprotein present on microbial surface. मतलब कि जो भी माइक्रोबियल सरफेस पर जो एंटीजन ये प्रेजेंट है, ठीक है, उसको डिटेक्ट कर लेगा। कौन डिटेक्ट कर लेगा? MBL, ठीक है, mannose binding lectin protein. A specific host lectin protein called mannose binding lectin binds to mannose residue on microbial surface. मतलब कि जो माइक्रोबियल सरफेस पर ये रेसिड्यू प्रेजेंट है उसको MBL detect कर जाएगा, उसको उसके साथ बाइंड कर जाएगा। MBL is an acute phase reactant protein similar to C1q। मतलब कि जो क्लासिकल पाथवे में C1q कर रहा है वो काम यहाँ कर रहा है MBL, ठीक है, mannose binding lectin. After binding of MBL to microbial surface, another host protein called MBL associated serine protease gets complexed with MBL. MASP is similar to C1R and C1S and mimics their function. The remaining three stages are similar to the classical pathway. यहाँ क्या है कि the MBL, MBL मतलब कि mannose binding lectin and MASP मतलब कि mannose associated, sorry, mannose associated serine protease, ये MASP का फुल फॉर्म है ये, ठीक है। MBL associated serine protease get complexed with MBL। जब भी फॉर एग्जांपल ये कोई एंटीजन है, उसकी सरफेस पर क्या था, कार्बोहाइड्रेट रेसिड्यू प्रेजेंट थे, वो डिटेक्ट कर लिया किसने, MBL ने, ठीक है। ये MBL और ये बाइंड हो जाएगा MBL associated serine protease के साथ, ठीक है। ये काम करेगा किस तरह से, जिस तरह से C1R and C1S करते हैं उसका फंक्शन है, ठीक है। तो ये MBL and MASP complex form हो जाएगा, फिर ये C4 को एक्टिवेट करेगा, MBL and MASP complex form होगा, वो एक्टिवेट करेगा C4 को, मतलब C4A form करेगा एंड C4B form करेगा। तो ये C4A and C4B, C4A diffuse हो जाएगा और C4B है वो पार्ट लेगा कहाँ, कैस्केड रिएक्शन में, ठीक है। फिर ये जो तीनों मिलके C2 को एक्टिवेट करेगा और C2A and C2B के अंदर कन्वर्ट कर जाएगा, ठीक है। फिर ये क्या फॉर्म करेगा, C2B है वो बाइंड हो जाएगा, तो मतलब यहाँ C3 convertase form हो जाएगा, ठीक है। और ये C3 convertase form हो जाएगा तो वो C3 को एक्टिवेट करेगा, तो C3A and C3B form होगा, ठीक है। देखो एक बार आप पा-, पाथवे देख लो, ये lectin pathway, MBL plus mannose residue on microbial surface, मतलब कि कोई एंटीजन आ रहा है, ठीक है, उसकी सरफेस पर कोई कार्बोहाइड्रेट रेसिड्यू प्रेजेंट है, वो डिटेक्ट कर लेगा रिसेप्टर जो एमबीएल है, ठीक है, उसके साथ बाइंड हो जाएगा mannose residue on microbial surface, मतलब कि एमएएसपी, ठीक है, ये बाइंड हो जाएगा। फिर ये दोनों कॉम्प्लेक्स सी फोर को एक्टिवेट करेगा, ठीक है, तो सी फोर ए डिफ्यूज हो जाएगा, लेकिन सी फोर बी है वो बाइंड कर जाएगा। देखा, फिर क्या है, ये जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ वो किसको एक्टिवेट करेगा, सी टू को एक्टिवेट करेगा, सी टू बी, क्योंकि हमें पता है कि टू एक एक्सेप्शन है, ठीक है, वहाँ स्मॉल ए वो लार्जर फ्रेगमेंट है और बी है वो स्मॉलर फ्रेगमेंट है, इसीलिए लार्जर फ्रेगमेंट है वो कैस्केड रिएक्शन में पार्ट लेगा। तो यहाँ देखो टू ए बाइंड हो गया, ठीक है, ये था हमारा C three convertase, C three convertase ये बन गया सी थ्री कन्वर्टेज, तो ये क्या फॉर्म करेगा, C three A and C three B, तो ये सी थ्री बी हमारा बाइंड हो गया, देखो, और ये हमारा फॉर्म होगा सी फाइव कन्वर्टेज। देखो ये क्लासिकल पाथवे lectin pathway में डिफरेंस सिर्फ इतना है कि यहाँ C one Q R and S part ले रहे हैं, जबकि यहाँ M B L and M A S P part ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, ठीक है, फिर सी वन क्यू है वो बाइंड कर जाएगा इसके साथ, फिर वो C one R and C one S को बाइंड करेगा। यहाँ क्या हो रहा है, कोई एंटीजन आ रहा है, ठीक है, उसकी सरफेस पर कोई कार्बोहाइड्रेट रेसिड्यू है, उसको डिटेक्ट करेगा M B L, M B L bind हो जाएगा, फिर ये M B L M A S P के साथ बाइंड कर जाएगा, फिर ये दोनों क्या करेंगे, सी फोर को एक्टिवेट करेंगे, ठीक है। यहाँ भी क्या हो रहा है, सी वन है सी फोर को एक्टिवेट करेगा, यहाँ भी सी फोर को एक्टिवेट कर रहा है, फिर ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, ठीक है, ये दोनों क्या करेगा, सी टू को एक्टिवेट करवाएगा। देखो यहाँ पे सी टू को एक्टिवेट कर रहा है, मतलब कि सिर्फ डिफरेंस यहाँ सिर्फ इतना ही है, ठीक है। यहाँ C one C one Q R S utilize हो रहा है, लेकिन यहाँ C one Q R S involve नहीं हो रहा है, क्यों, क्योंकि ये एंटीबॉडी इंडिपेंडेंट है, ठीक है। और जो भी सी फाइव कन्वर्टेज है and membrane attack complex form हो रहा है, ठीक है, वो सिमिलर ही है तीनों पाथवे के अंदर। तो मेन डिफरेंस क्या था classical pathway, lectin pathway and alternative pathway के अंदर, यहाँ एंटीजन एंटीबॉडी का कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, फिर सी वन आएगा, फिर सी फोर को एक्टिवेट करेगा, सी टू को एक्टिवेट करेगा। यहाँ lectin pathway किस तरह से एक्टिवेट होगा, फॉर एग्जांपल कोई एंटीजन है, उसकी सरफेस पर क्या प्रेजेंट है, कार्बोहाइड्रेट रेसिड्यू प्रेजेंट है, तो एम बी एल यहाँ आके बाइंड हो जाएगा, फिर आएगा एम ए एस पी, ठीक है, और ये M A S P bind कर जाएगा सी फोर के साथ, सी फोर ये फिर ये कॉम्प्लेक्स सी टू को एक्टिवेट करेगा, फिर ये एक्टिवेट करेगा सी थ्री को, ठीक है। उसी तरह से C five, C six, seven, eight and nine और मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा। अल्टरनेटिव पाथवे में क्या हो रहा था, तीन फैक्टर थे, कौन कौन से, factor B, factor D and properdin, ठीक है। स्टार्ट कहाँ से हो रहा था, सी थ्री से स्टार्ट हो रहा था, C three, C three A and C three B के अंदर कन्वर्ट हो गया था। तो देखो यहाँ पर सी थ्री बी फिर ये सी थ्री बी बाइंड हो जाता था फैक्टर बी के साथ। फैक्टर बी देखो यहाँ बाइंड हो गया, फिर उसको एक्टिवेट कर रहा था फैक्टर डी, तो बी ये है वो स्मॉल फ्रेगमेंट था तो वो डिफ्यूज हो जाएगा। फैक्टर जो बड़ा था, लार्ज फ्रेगमेंट था, वो आ जाएगा मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने के लिए, ठीक है। ये था हो गया हमारा C three convertase and then जो सारे स्टेप है वो सिमिलर है, ठीक है। ये था हमारा COMPLEMENT SYSTEM. अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you.